Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services YouTube channel. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज हम एक और बिग अपडेट के साथ आपको बताने वाले हैं AIIMS Norcet 2023 2023 के बारे में कि क्या खास रह सकता है। आगे की जानकारी हम वीडियो के माध्यम से कवर करने वाले हैं, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। मैं वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो आपका नॉर्सेट एग्ज़ाम है वो क्या दोनों शिफ्ट में होगा या मॉर्निंग शिफ्ट या इवनिंग शिफ्ट, ठीक है। तो उसके बारे में बताने वाले हैं। जो आपका नॉर्सेट का एग्ज़ाम है, इस बार का जो नॉर्सेट का एग्ज़ाम होने वाला है वो सभी का जो मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टूडेंट्स का रिव्यू आया हुआ है उसके बेसिस पे सभी लोगों का जो एग्ज़ाम है, आप सभी लोगों का जो एग्ज़ाम है वो हमको क्या देखने को मिल रहा है, मॉर्निंग शिफ्ट में ही देखने को मिल रहा है। किसी भी ऐसे स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम अभी तक या एडमिट कार्ड अभी तक नहीं देखने को मिल रहा है जिसका एग्ज़ाम आपको इवनिंग शिफ्ट में हो सकता है। तो जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी मतलब अभी तक हमने देखा हुआ है, रिव्यू लिया है स्टूडेंट्स का, तो सभी का मोस्ट ऑफ the जो स्टूडेंट्स है सभी का जो कि आपका जो देखने को मिल रहा है एडमिट कार्ड वो आपका ही मॉर्निंग शिफ्ट में ही देखने को मिल रहा है। तो यदि मॉर्निंग शिफ्ट में आप सभी लोगों का जो एग्ज़ाम होता है फ्रेंड्स, तो आप सभी फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर्स के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी की बात रहने वाली है। उसमें आप सभी लोगों को क्या होगा कि नॉर्मलाइजेशन का कोई इशू नहीं होगा। तो फिर आपके जो मार्क्स क्या होते हैं, किसी के मार्क्स गेन हो जाते हैं, किसी के मार्क्स माइनस में हो जाते हैं। बेन भी जब आपका नॉर्मलाइजेशन होता है बोथ शिफ्ट का, तो इससे क्या होगा कि इससे आप सभी लोगों को क्या होगा, छुटकारा मिल जाएगा। यदि ऐसा होता है तो बहुत अच्छी बात है। अभी तक का रिव्यू तो यही आ रहा है कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो ओनली मॉर्निंग शिफ्ट में ही एग्ज़ाम आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने से भी हमने पूछा है, रिव्यू किया है, तो सभी ने बताया है कि सभी का जो एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड है वह ओनली मॉर्निंग शिफ्ट का एडमिट कार्ड उनको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इससे हम बता सकते हैं कि जो एग्ज़ाम आपका होने वाला है वो मॉर्निंग शिफ्ट में ही एग्ज़ाम शायद होगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर्स के लिए, खासकर सभी बच्चों के लिए जो कि अभी रिसेंटली एम्स की तैयारी कर रहे हैं और जो अभी बे बिल्कुल तैयारी में जुटे हुए हैं, ठीक है। तो उनके लिए बहुत खुशखबरी की बात रहने वाली है। और कुछ लोगों का कहना ऐसा भी है कि इस बार का जो कंपटीशन है वो थोड़ा कम देखने को मिलेगा, number of the candidate applicant candidate है वो कम देखने को मिल रहे हैं। तो वो तो बाद में ही बताया जाएगा कि कितने कैंडिडेट हैं कितने नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि आप जब एग्ज़ाम देने वाले हो तो उस एग्ज़ाम के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कितने कैंडिडेट से एप्लीकेंट फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, कितना कंपटीशन है, कौन-कौन सी शिफ्ट में एग्ज़ाम हो सकता है। तो आपकी क्या है कि एक मेंटल हेल्थ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है, क्योंकि आपका फिर आगे कोई भी नॉर्मलाइजेशन रेशियो नहीं होगा, ठीक है। तो इससे इस चीज़ का बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। ओनली मॉर्निंग शिफ्ट में एग्ज़ाम होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स का कमेंट्स बहुत सारे का आ रहा था कि सर जो है कि हमारा बारकोड बारकोड प्रॉब्लम आ रहा है, एडमिट कार्ड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो सभी का क्या है कि शायद एम्स की तरफ से अब सभी का क्लियर हो गया है। स्टार्टिंग में देखिए ऐसा होता है कि जब आप किसी चीज़ के लिए सब लोग एक साथ अप्लाई करते हैं, सब लोग एक साथ किसी चीज़ को पाना चाहते हैं, तो वो धीरे धीरे होता है, ठीक है। तो क्या होता है, साइट पर ट्रैफिक हो जाता है, सर्वर प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे किसी का जनरेट होता है, किसी का नहीं होता है। फर्स्ट एंड हाफ आवर में जो कैंडिडेट हैं जो डाउनलोड कर लेते हैं या जो पहली बार विजिट कर लेते हैं तो उनका एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल जाता है। बदर उसके बाद फिर सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लग जाती है, साइट हैंग हो जाती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि हमको जो एडमिट कार्ड है वो कुछ समय पहले हमको या कुछ फ़ोटो या फिर ट्वेल्व आवर बाद या ट्वेंटी फोर आवर बाद या वन डेज़ बाद हमको उसको डाउनलोड करना होता है। अब यदि आप, आप, आप आज का यदि आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करोगे तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो बहुत ईजी तरीके से और पूरा कम्प्लीटली आपको विद बार कोड और इंस्ट्रक्शन के साथ आपको डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। और एडमिट कार्ड के साथ आपको क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है, तो एडमिट कार्ड के साथ आप सभी लोगों को एक आपका वैलिड ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको कैरी करके लेके जाना है, ठीक है। ओनली वैलिड डॉक्यूमेंट्स आपको कैरी करके लेके जाना है, अदर थिंग्स कुछ भी कैरी करके नहीं जाना है, ऑर्नामेंट्स वगैरह ये सब कुछ पहन के नहीं जाना है, ठीक है। यदि मैं सजेशन दूँ तो ज़्यादा ऐसे कपड़े भी मत पहन के जाइएगा, नॉर्मल कपड़े पहन के जाइएगा, क्योंकि क्या होता है अभी नॉर्सेट का पिछली बार में भी क्या हुआ था कि लड़कों से शूज़ निकलवा लिए थे, ठीक है, और क्या कि सॉक्स भी निकला लिए थे, बेल्ट भी निकला लिए थे। तो आप बिल्कुल इस तरीके से बियर होके मत जाइएगा, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बियर होके जाइएगा जैसे एग्ज़ाम देने जा रहे हो, ठीक है। तो नॉर्मल कपड़े पहन के जाइएगा तो किसी प्रकार का आपको एग्ज़ाम में किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम फेस करना ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रा एडिशनल चीज़ें थी, और भी मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता दूँगा कि बिफोर एग्ज़ाम पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, एडमिट कार्ड के साथ क्या क्या चीज़ें आपको लेके जानी है, ठीक है, कौन सी ऐसी चीज़ नहीं लेके जानी है, कब पहुँचना है, ये सारी जानकारी मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा अपकमिंग वीडियोस में। तो ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए Medicolozy Nursing Services के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली ऐसी ही अपडेट आपसे मिस ना हो और आपको किसी भी तरीके की इन्फॉर्मेशन का क्या हो कि डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पे पहुंच पाए। तो मिलते हैं ऐसी अपडेट के साथ, जब तक बने रहिएगा आप Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पे। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Keep watching us, thank you so much guys. और यदि वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much guys.